प्रिय विद्यार्थियों, नमस्कार। श्री प्रताप सिंह बारहठ राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय शाहपुरा भीलवाड़ा के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। भूगोल विभाग के इस यूट्यूब चैनल पर आज हम बात करेंगे राजस्थान की प्रमुख फसलों के बारे में और उसमें भी आज हम खाद्यान्न फसलों के बारे में चर्चा करेंगे कि वो उनकी फसलों कौन कौन सी खाद्यान्न फसलें हैं जो राजस्थान में प्रमुखता के साथ उगाई जाती है, किन किन जिलों में उगाई जाती है, उनकी जलवायु दशाएँ क्या क्या हैं, इन पर हम आज चर्चा करेंगे। तो हम प्रारंभ करते हैं सबसे पहले गेहूं से। गेहूं श्री गंगानगर, हनुमानगढ़, अलवर, भरतपुर, जयपुर, सवाई माधोपुर, कोटा, बूंदी, टोंक, अजमेर, भीलवाड़ा, चित्तौड़, जोधपुर, उदयपुर, बांसवाड़ा में मुख्य रूप से इसकी कृषि की जाती है। अब आप देखिए, सामान्य रूप से हम गेहूं की बात करें तो राजस्थान के अरावली के पूर्व के जो ज़िले हैं, उन पूर्व के ज़िलों में विशेष रूप से सभी ज़िलों में गेहूं की खेती की जाती है। पश्चिम में भी जहां कुछ मात्रा में जल की पर्याप्त मात्रा में उपलब्धता है, इंदिरा गांधी नहर सिंचाई के द्वारा जल उपलब्ध है, वहाँ भी हम गेहूं की सिंचाई करते हैं। तो विशेष रूप से जो अरावली का पूर्वी हिस्सा है वहाँ गेहूं की कृषि में संलग्न है। ये यहाँ की जलवायु दशाओं की बात करें तो गेहूं की कृषि के लिए वर्षा 50 से 100 सेंटीमीटर आवश्यक है। तापमान बोते समय 15 से 20 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए और काटते समय 30 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। मिट्टी महीन, कांप, दोमट और चीकायुक्त अगर मिट्टी है तो वह इसके लिए सर्वाधिक उपयुक्त होती है। बुआई हम मध्य अक्टूबर से मध्य दिसंबर तक करते हैं। कटाई मार्च और अप्रैल में हम करते हैं। गेहूं की प्रमुख किस्मों की बात करें तो कल्याण सोना, थी स्वतंत्र, लोकवान, गंगा सुनहरी, मंगला, चंबल 65, सरबती, मैक्सिकन ये प्रमुख इसकी किस्में हैं। दूसरी जो प्रमुख फसल है वो बाजरा है। बाड़मेर, जालोर, जयपुर, दौसा, जोधपुर, नागौर, चूरू, झुंझुनू, सीकर, बीकानेर, सवाई माधोपुर, करौली मुख्य जिले हैं। इसके अलावा अजमेर, टोंक और हनुमानगढ़ में भी बाजरा की खेती होती है। तो अगर हम गेहूं के उलट बाजरे की बात करें तो बाजरा मुख्य रूप से पश्चिमी राजस्थान या अरावली के पश्चिमी जिलों में प्रमुखता के साथ उगाया जाता है। बाजरे के लिए 20 से 35 सेंटीमीटर वर्षा आवश्यक है। बहुत कम वर्षा में बाजरा हो जाता है। तापमान 20 से 35 डिग्री सेल्सियस आवश्यक है। मिट्टी रेतीली प्रकार की चाहिए। यह पश्चिमी रेतीले शुष्क मरुस्थल की एक प्रमुख फसल है। मुख्य विशेषता इसकी शुष्क अम्ल वर्ष वर्षा में भी इसका उत्पादन हो जाता है। इसकी अगर प्रमुख किस्मों की बात करें तो आर सी बी राज एक सौ इकहत्तर, R H B thirty, R C B नौ सौ ग्यारह प्रमुख किस्में हैं। जो तीसरी प्रमुख फसल है भीलवाड़ा, अजमेर, जयपुर, नागौर, दौसा, अलवर, भरतपुर, सीकर, झुंझुनू, गंगानगर, हनुमानगढ़ में जौ की फसल प्रमुखता से होती है। जौ के लिए वर्षा 50 से 80 सेंटीमीटर आवश्यक है। तापमान 15 डिग्री से 22 डिग्री सेल्सियस आवश्यक है। मिट्टी चिकनी या भूरी मिट्टी आवश्यक है। यह फसल शुष्क और अशुष्क दोनों ही क्षेत्रों में की जा सकती है। इसकी प्रमुख किस्म आर डी बीस पैंतीस, आर डी तेईस जीरो आठ, चौथी फसल ज्वार अजमेर, नागौर, अलवर, भीलवाड़ा, भरतपुर, चित्तौड़, जालोर, बूंदी, बारां, कोटा, सवाई माधोपुर, उदयपुर जिलों में इसकी कृषि की जाती है। इसका मुख्य संकेंद्रण राज्य के मध्यवर्ती जिलों में है। दूसरा संकेंद्रण इसका पूर्वी जिलों में है। वर्षा 40 से 120 सेंटीमीटर आवश्यक है। तापमान बोते समय 30 से 40 डिग्री सेल्सियस तथा काटते समय 25 से 32 डिग्री सेल्सियस आवश्यक है। मिट्टी भूरी, दोमट या काली कपासी आवश्यक है। इस फसल को सोरगम भी कहा जाता है। मक्का चित्तौड़, उदयपुर, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, झालावाड़, बारां, सिरोही, भीलवाड़ा, कोटा, राजसमंद जिलों में उत्पादित की जाती है। इसका मुख्य संकेंद्रण अरावली पर पहाड़ी क्षेत्र का दक्षिणी भाग और बनास बेसिन में होता है। वर्षा 50 से 80 सेंटीमीटर होती है। तापमान 12 डिग्री से 35 डिग्री सेल्सियस होता है। मिट्टी लाल पथरीली मिट्टी आवश्यक है। मक्का ग्लूकोज, अल्कोहल, स्टार्च बनाने में काम में ली जाती है। इसकी हरी पत्तियों से साइलेज चारा बनाया जाता है, जिसमें पशु मोटे हो जाते हैं। मक्का की उन्नत किस्म के लिए कृषि अनुसंधान केंद्र बांसवाड़ा, अखिल भारतीय समन्वित मक्का सुधार परियोजना उदयपुर, इसके लिए सहयोग से उन्नत किस्में तैयार करने के लिए सतत प्रयासरत हैं। अभी जो उन्नत किस्में है माई कंचन और माई धवल है। मोटे अनाज की श्रेणी में हम इसे शामिल करते हैं। यह उपोष्ण कटिबंधीय पौधा है। फल गंगानगर, हनुमानगढ़, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, उदयपुर, बारां और कोटा में उत्पादित किया जाता है। वर्षा की मात्रा 100 से 150 सेंटीमीटर आवश्यक है। मिट्टी इसमें मुख्य रूप से उच्च स्तरीय कांप मिट्टी आवश्यक है। राजस्थान में उन्नत किस्म माई सुगंधा जो बासमती के समान है, प्रमुखता से उगाई जाती है। अगर हम दलहन फसलों की बात करें तो देखिए मूंग और उड़द जो है वो अजमेर, भीलवाड़ा, उदयपुर, नागौर, कोटा, सवाई माधोपुर, अलवर, भरतपुर जिलों में उत्पादित की जाती है। मोठ, चूरू, बीकानेर, हनुमानगढ़, गंगानगर, बाड़मेर, जोधपुर, नागौर, झुंझुनू, सीकर, जयपुर जिलों में उत्पादित की जाती है। चंवला, नागौर, जोधपुर, अलवर, जयपुर, झुंझुनू, सीकर जिलों में उत्पादित की जाती है। अरहर चित्तौड़, उदयपुर, बांसवाड़ा, झालावाड़, कोटा, धौलपुर, सवाई माधोपुर में उत्पादित की जाती है। चना सबसे प्रमुख दलहनी फसल है। गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर, चूरू, अलवर, भरतपुर, जयपुर, दौसा, करौली, सवाई माधोपुर, नागौर, सीकर जिलों में उत्पादित की जाती है। मुख्य विशेषता शुष्क और ठंडी होती है। तिलहन फसलों की बात करें तो देखिए सरसों प्रमुखता के साथ उगाई जाती है, जो कि भरतपुर, धौलपुर, अलवर, श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़, दौसा, जयपुर, टोंक और सवाई माधोपुर में इसकी फसल प्रमुखता से लेते हैं। तापमान 20 से 25 डिग्री सेल्सियस आवश्यक है। वर्षा पिचहत्तर से 100 सेंटीमीटर आवश्यक है। मिट्टी बलुई और दोमट प्रकार की आवश्यक है। इसका मुख्य उपयोग जो है भरतपुर में तेलघानी उद्योग में होता है। सरसों का तेल सौंदर्य प्रसाधन में भी काम में लिया जाता है। मूंगफली जयपुर, टोंक, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, चित्तौड़, भीलवाड़ा, झालावाड़, नागौर, सीकर, बीकानेर में उत्पादित की जाती है।
वर्षा 50 से 100 सेंटीमीटर होती है। तापमान 25 से 30 डिग्री सेल्सियस आवश्यक है। मिट्टी लाल, पीली या काली भूरी मिट्टी भी होगी तो मूंगफली की कृषि की जा सकती है। इसका उपयोग फसल चक्र में भूमि की उत्पादकता को बरकरार रखने के लिए भी किया जाता है। सबसे अधिक खाद्यान्न में प्रयोग की जाने वाला अगर कोई तेल है तो वो मूंगफली का तेल है। अलसी बारां, बूंदी, कोटा, झालावाड़, टोंक, सवाई माधोपुर, करौली में उगाया जाता है। वर्षा इसकी पिचहत्तर से डेढ़ सौ सेंटीमीटर आवश्यक है। तापमान पंद्रह से पच्चीस डिग्री सेल्सियस आवश्यक है। यह फसल सभी प्रकार की मिट्टी में उत्पादित हो सकती है, लेकिन उसमें नमी होना आवश्यक है। इस फसल के बीजों से तेल निकाला जाता है और रेशे से लीनन का कपड़ा भी तैयार किया जाता है। अरंडी जालोर, बाड़मेर, नागौर, पाली, सिरोही, जोधपुर। तापमान 20 से 25 डिग्री सेल्सियस, वर्षा 50 से पचहत्तर सेंटीमीटर, मिट्टी मरुस्थलीय बलुई जलोढ़ प्रकार की। सोयाबीन कोटा, बारां, भीलवाड़ा, अजमेर, जयपुर, दौसा, सवाई माधोपुर, बूंदी। वर्षा 60 से 120 सेंटीमीटर, तापमान 15 से 32 डिग्री सेल्सियस, मिट्टी गहरी चिकनी बलुई दोमट प्रकार की। यह फसल प्रोटीन का मुख्य स्रोत होती है। इसमें तेल 22 प्रतिशत तक ही प्राप्त होता है, जबकि चौवालीस प्रतिशत प्रोटीन प्राप्त होती है। इसलिए इसका उपयोग तेल के साथ साथ खाद्यान्न में भी किया जाता है। जोजोबा या होहोबा जोधपुर, गंगानगर, जयपुर, चूरू, सीकर में प्रमुखता से उगाया जाता है। वर्षा 10 से 30 सेंटीमीटर होती है। तापमान 5 से चौपन डिग्री सेल्सियस। रेगिस्तानी मिट्टी में उत्पादित होने वाला ये पौधा हमेशा हरा भरा रहता है। इसकी आयु लंबी होती है। वर्तमान में इस फसल का राजस्थान में प्रयोग परीक्षण के आधार पर किया जा रहा है। राजस्थान में इसके विकास की अपार संभावनाएं विद्यमान है। नेक्स्ट वीडियो में हम व्यापारिक फसलों की चर्चा करेंगे। धन्यवाद।